हेलो दोस्तों, welcome back to another market analysis video. हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि सितंबर की एक्सपायरी है, क्वार्टरली एक्सपायरी है, डेटा इस हफ्ते की ज़्यादा मैटर नहीं करती है। वट एवर डेटा बिल्डअप होगा वो एक्सपायरी के प्ले के लिए ही होगा। तो हम बात करें कैश फ्लो की, तो F I S cash flow में अभी भी बेच के गए हैं, डी I S ने थोड़ी कम बाइंग करी है आज के दिन में। और इनका डेरिवेटिव ओ आई की बात करें तो ये तो कंटिन्यूड है सेलिंग, तो ठीक है। डेरिवेटिव ओ आई की बात करें हम तो index फ्यूचर का आप देखोगे कि तेईस हज़ार लॉन्ग बना के गए हैं और बाईस हज़ार शॉर्ट्स बना के गए हैं। तो कैसा नंबर है ये, इसका क्या इंटरप्रिटेशन करा जाए? वाई? Because pros की तरफ से कुछ खास नंबर नहीं है, रिटेलर्स की तरफ से कुछ खास नंबर नहीं है, डी I S की तरफ से तो कुछ होता ही नहीं खास। तो इसकी क्या इंटरप्रिटेशन करी जा सकती है? One interpretation could be that September month में लोअर लेवल्स पे लॉन्ग बनाए हो और जब मार्केट आज ऊपर आई थी तो अक्टूबर मंथ में शॉर्ट्स बनाए हो। Could this be possible? हाँ, वन सिनारियो ये हो सकता है, बट इसका मतलब यही है कि मार्केट एक्सपायरी के लिए बहुत ही वोलेटाइल प्ले के लिए सेटअप करके गए हैं डेटा को। बात करें index ऑप्शन की डेटा, तो आज के दिन में कॉल शॉर्ट हटा दिए हैं, मतलब कि पिछले हफ्ते में apart from this Friday call short में ज़्यादा नंबर आया नहीं है। नंबर कहाँ पर आया? Call long, call long, call long. This number is almost 1.5 times of call short. If you go and see put, put में तो एक्सपायरी के बाद से ज़्यादा नंबर आया ही नहीं है, सिर्फ, uh, सिर्फ पुट लॉन्ग का नंबर आया है। नेट नंबर जो है ऑलमोस्ट ट्वाइस से ज़्यादा हो चुका है, 2.5 के आसपास हो चुका है। तो सितंबर की एक्सपायरी है कल, कल की एक्सपायरी जो है उसमें जो डेटा सेटअप करके गए हैं वो ऊपर नीचे वाला ही है आज की, आज भी। जैसे कि हमने कल डिस्कस किया था कि आज का डेटा ऊपर नीचे रहेगा, वैसे ही डेटा आज रही थी, वैसे ही प्राइस एक्शन भी रहा था और हम चाह मोस्ट प्रोबेबली कल भी यही सिनारियो रहने वाला है। If market opens gap up, probability of it going down is high. If market opens flat, wherever it goes, once it will go up, और if it goes up, once it will go down. So this is how volatility plays out, क्योंकि कल की डेटा इनको फैक्टर इन करनी पड़ेगी और ऊपर नीचे घुमाएंगे मार्केट को। स्टॉक फ्यूचर्स की बात करें तो जैसे एक्सपायरी पे नंबर होता है वैसे ही है, पंद्रह हज़ार इतने निकल रहे हैं, बीस हज़ार लॉन्ग्स इतने निकले हैं, मतलब कि ये लॉन्ग, ये लॉन्ग, ये लॉन्ग प्लस ये लॉन्ग, ये जो भी ऐड हुए थे टेम्प्रेरी बेसिस पे, सब मे बी सितंबर एक्सपायरी के थे, ये निकाल लिए गए हैं। शॉर्ट्स निकाले हैं थोड़े, कोई कंसर्न वाली बात नहीं है, एक्सपायरी के पास यही नंबर होता है। वाई? Because sometimes liquidity नहीं होती है, इंपैक्ट कॉस्ट ज़्यादा होती है, तो रोल ओवर करने में उतना फीजिबल नहीं रहता।
तो सितंबर ख़त्म होने के बाद अक्टूबर फर्स्ट वीक का जो डेटा होगा that will guide us further कि where exactly is market heading, whether it is going fast on the down side और वो थोड़ा कंसोलिडेट करके अक्टूबर फर्स्ट हाफ में फिर नीचे जाएगा। तो वट एवर द केस वैसा ही प्राइस एक्शन में दिख जाएगा। बात करें एनपीएच नंबर की, तो अभी भी नेगेटिव बरक-, नेगेटिविटी बरकरार है। ये नेगेटिविटी index के फ्यूचर से आ रही है, ये नेगेटिविटी पुट लॉन्ग से आ रही है ज़्यादा, ठीक है। स्टॉक्स एनपीएच की बात करें तो अभी भी नेगेटिव नंबर है। जब तक ये नंबर वन वन लाख फिफ्टी के ऊपर नहीं हो जाता, market is positionally sell on rise. So that's all for today and I will see you guys tomorrow.
Thank you guys for watching. अगर आप एफ आई एस की डेटा कैसे रीड करनी है वो सीखना चाहते हैं तो ऊपर वाली प्लेलिस्ट पे क्लिक करें, और जो पुरानी मार्केट एनालिसिस वीडियो है उसको देखना चाहते हैं तो नीचे वाली प्लेलिस्ट पे क्लिक करें।